हेलो दोस्तों, रेडेन टूची का में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों, आज मैं आपसे सेयर करूँगी कि कैसे आप नाडियल तेल का इस्तेमाल करके अपने चेरे करम को निखार सकते हैं, अपने चेरे को बूरा बना सकते हैं अपने चेरे से इतने pimpos और scars को remove कर सकते हैं और साथ ही अपने चेरे को soft glowing और pair बना सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम वीडियो में देख लेते हैं कि नाडियल तिल का हमें इस्तेमाल कैसे करना है और इसके क्या-क्या benefits हैं तो चली दोस्तों वीडियो को सुरूप करते हैं दोस्तों इसने मेडी को बनाने के लिए विस सबसे पहले एक चमच नाडिल तिल को ले लेना है दोस्तों नाडिल तिल के धेट सारे खायदे हैं इसका इस्तेमाल खाने से लेकर बालू में और हमारे स्किन में भी किया जाता है नारेल तिल हमारे स्किन से दाग धबो को कम करता है हमारे स्किन को संड बन से बचाता है और साथ ही हमारे स्किन को चमकदार बनाता है और नार्यलते पे माल से हमारी इस्किन ड्राई नहीं होती है हमारी इस्किन सौट वह दो, अब हम इसमें आधी छोटी चममच हल्दी प्वाश्द को आड़ करेंगे दोस्तो हल्दी बहुत एक उनकारी होता है यह हमारे स्किन से सवी दाग दव्वोत को रिमूब करता है हमारे चेरे से पिंपल्स को रिमूब करता है हमारे चेरे से एकने को रिमूब करता है और साथ ही हमारे चेरे का रंग को निखारता है दी एंटी विक्टेरिल और एंटी हम्ường होता है जो हमारे इसकीन के बहुत सारी प्रॉब्रम्स को दूर करता है हल्दी के स्तेमाल से हमारे स्कीन का रंग निखरता है अब सब्सक्राइब होकर चमकदार दिखती है अब उसमें लास्ट में आर्ड-10 मो बीश्रस को एड करेंगी को अब दोस्तों निम्बू में साट्रिक एसिड होता है जो हमारे स्किन से संबन को रिमूब करता है हमारे स्किन के रंग को निखारता है और साथ ही हमारे स्किन से दाग धगव को रिमूब करता है निम्बू में ब्लीचिंग एजेंट पाया जाता है जो हमारे स्किन पर बोई और चमकदाब दिखती है अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेना है यह अची तरह से मिक्स हो गया है अब हमारा रिमेडी बनकर बिल्कुँ त्यार हो गया है अब इस पैक को लगाने से पहले आप अपने चेरे को नॉर्मल पानी से या रूज वाटर से क्लीन कर लीजिए आप इसने मेडी को नहाने के दो घंटे पहले अपने चेरे पर अच्छी तरह से लगाईए बहुत ही अच्छी और बहुत ही निचुली मेडी है इसके इस्तमाल से आपके शकी की सभी दागदब्बे रिमूब हो जाएंगे आपके सकी का रंग लिखरेगा आपके पूरी अच्छी तरह से लग जाए आप इस तरह से पांच मेर तक मसाज कीजिए इस तरह से मसाज करने से हमारी स्किन की जितने भी डेट सेल होते हैं वो रिमूब हो जाते ही और हमारी स्किन गोड़ी और चपकदार हो जाती है इस तरह से पांच मेर तक मसाज करने के बाद आप इसे पंदर से बीस मिन तक अपने चेरे पर लगे रहने दीजिए और पंदर से बीस मिनाट के बाद आप अपने चेरे को नौर्मल पानी से दोलीजिए देखे दोस्तों मैंने अपटी चेरे को दोलिया है आप देख सकते हैं एक बार में इसकिन कितना क्लीन और ब्राइट दिख रहा है बेस्ट रिजल पानी के लिए आप इसे वीक में तीन से चार बड़ इस्तमाल कीजिए करें यह बहुत ही अच्छी और बहुत ही निच्व रिमेडी है इस रिमेडी के इस्तमाल से आपके स्किन की जितने भी दागधब्ब्रे होंगे वो तूर हो जाएंगे आपके चेरे का रन निखरेगा आपके स्किन बहुत ही सॉफ्ट ग्लॉइन और पेर हो जाएगी और साथ ही आपके स्किन बेबी सॉफ्ट रहेगे आप इसका इस्तमाल कीजिए और मेरे साथ इसका फिट्वर्ट जरूर से अर कीजिए और मेरे आपके का